आज हम लोग अंडे की ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है, वो बनाएँगे। देखिए बनकर इस तरीके का ये तैयार हुआ है। बहुत ही कम मसालों में और बहुत कम टाइम में ये तैयार हो जाता है। जब भी जल्दी आपको कोई सालन बनाना हो, समझ में ना आए तो आप इसको बना सकते हैं। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करेंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। ये हमने दस अंडे लिए थे, इसको उबाल लिया। अब इसको थोड़ा सा तेल डालकर ये देखिए इस तरीके से हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। बस ज़रा सा तेल रखेंगे। ये देखिए फ्राई हो चुका है ये। अब थोड़ा सा तेल डालेंगे, दो चम्मच तेल। अब इसमें ये प्याज, चार से पाँच प्याज को हमने काट लिया इस तरीके से। लहसुन के जवे और ये लाल मिर्च साबुत है और ये एक चम्मच हमने नमक डाल दिया। अब इसको हाई फ्लेम पर हमने हाफ फ्राई किया है। इसको मिक्सी जार में डालकर इसमें दूध डालकर इस तरह पीस लेंगे इसको। ये देखिए पिस चुका है ये। अब आधा कप तेल रखेंगे फ्राई पैन में और ये मेथी दाना डालकर ये देखिए इस तरीके से डाल दें और ये ग्रेवी डालकर इस तरीके से इसको हाई फ्लेम पे पाँच मिनट तक इसको भूनेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये इस तरीके का हो जाए तो ये बिल्कुल फ्राई हो चुका है। अब इसमें ये दूध डाल देंगे। जितना ग्रेवी रखना है उतना दूध डाल देंगे। फिर इसको पाँच मिनट के लिए ढक कर पकाएँगे। पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे ढककर पकाएँ। ये देखिए मसाला बिल्कुल पक चुका है। पाँच मिनट में ये ऐसा हुआ है। नमक टेस्ट कर लें, अगर कम है तो डाल देंगे, अगर आपका परफेक्ट है तो सही है। ये देखिए थोड़ा सा कम था तो हमने डाल दिया इसको। मिक्स करेंगे। अब ये फ्राई किया हुआ अंडा को डाल देंगे इसमें। हमने इस तरीके से डिज़ाइन बना के डाला, आप जैसे चाहें डाल दें। फिर पाँच मिनट के लिए ढककर इसको पकाएं लो फ्लेम पे। बिल्कुल तैयार है वीडियो देखने के लिए। Thank you so much.